हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बर्फी, मात्र पाँच मिनट में बनेगी दोस्तों। मात्र पाँच मिनट में बनाकर पूरी रेसिपी तैयार करेंगे और जो बनाने का इसका तरीका है बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान तरीके से बिना किसी झंझट के दोस्तों एक ही बार सारी चीज़ों को डालें और एक ही बार आप इसको पका लें। जो पकाने का तरीका है ना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको ना एक पीस तोड़ कर दिखाती हूँ कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। देख सकते हैं दोस्तों कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, बिल्कुल मक्खन जैसी, बिल्कुल मावे जैसी बर्फी बनी है, बिना मावे की बनेगी। तो चलिए दोस्तों इसको हमने कैसे बनाया फुल रेसिपी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है आधा Cup kaju। अब kaju को हम क्या करेंगे, एकदम फाइन सा पाउडर बना लेंगे। हल्का सा अगर दरदरा भी रहेगा तो कोई बात नहीं दोस्तों, थोड़ा सा दानेदार तो kaju रहते ही हैं, एकदम फाइन सा नहीं पेस्ट बन पाएगा। अगर ये देखिए हमने ज़्यादा पीसने की कोशिश करी थी, मेल्ट होना शुरू हो गया। कोई नहीं, इसमें अगर थोड़े थोड़े से दाने हैं तब भी ये बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो kaju का पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। चलिए हम ले लेते हैं एक कढ़ाई। तो हमने यहाँ पर ले लिया एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम डाल देंगे आधा Cup. ये हमने fresh cream लिया है दोस्तों। तो हमने यहाँ पर ले लिया है आधा Cup fresh cream. तो ये हमने अमूल का क्रीम लिया है। इतने से मेजरमेंट में दोस्तों हमारी जो बर्फी है करीब 500 ग्राम के जितनी बनी थी। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप जो है चीज़ों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो अब हमने यहाँ पर ले लेना है आधा ही Cup milk powder. थोड़ा सा मिक्स करेंगे, उसके बाद हम यही जो हमने kaju का पाउडर बनाया था ना इसको डाल देंगे। चलिए इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स करेंगे, साथ में हम डाल देंगे दो चम्मच घी। बहुत ज़्यादा हमें इसमें घी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों, घी सिर्फ हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि बर्फी में हल्का सा साइन आए। तो पहले थोड़ा सा मिक्स कर दिया है, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच घी। तो बस घी इसीलिए मतलब डाला है ताकि ये जो है बर्फी तले में चिपके नहीं, और दूसरी बात जो है ये हल्की सी बर्फी में ना थोड़ी सी साइन आ जाएगी। तीन चम्मच शुगर डाल देंगे, मतलब चीनी। आप इसकी जगह पाउडर भी डाल सकते हैं, मतलब चीनी का पाउडर बनाकर उसको भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत ही बढ़िया से मिक्स करेंगे दोस्तों। कोशिश करें कि बर्तन जो ले थोड़ा सा भारी तले का लें और नॉन स्टिक का ही लें, क्योंकि अगर आप एल्युमिनियम या स्टील वाली में बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा चिपकेगा। चलिए अब इसको हम क्या करेंगे, एकदम धीमी आंच में इसको फटाफट मतलब जल्दी जल्दी चलाते हुए बनाएँगे दोस्तों, क्योंकि हमें इसमें और कुछ डालना नहीं होता है, सारी चीज़ों को हमने डाल दिया है। अब बस कंटिन्यू इसको चलाते हुए में एक गाढ़ा सा मतलब ठीक सा पेस्ट बना लेना है। तो चलिए अब इसको फटाफट चलाते हुए इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेंगे दोस्तों। ये बहुत ज़्यादा चिपकता है तो आप बहुत ही केयरफुल इसको बनाएं और हो सके तो आँच को जितना ही हो सके उतना ही धीमा रखें, तभी बढ़िया से बर्फी बनेगी। थोड़ा सा मतलब दो से तीन मिनट अगर लेट भी हो जाए कोई बात नहीं दोस्तों, लेट हो जाए तो हो जाए, लेकिन जो हम चीज़ बना रहे हैं वो अच्छी बननी चाहिए।
तो इसी तरह से हम चलाते हुए बिल्कुल गाढ़ा सा पेस्ट हम इसका बना लेंगे। ये देखिए, पहले चीनी मेल्ट होगी तो ये बिल्कुल पतला हो जाएगा। फिर जैसे जैसे हम इसको पकाते जाएँगे वैसे वैसे ये गाढ़ा सा पेस्ट बनता चला जाएगा। आप लोग देख पा रहे हैं कितना बढ़िया से पेस्ट बनता जा रहा है। तो इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए पाँच से छः मिनट में हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हो जाती है। दोस्तों, बहुत ज़्यादा इसमें कोई टाइम नहीं लगता है क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा मिक्सचर को पतला नहीं किया था। तो पेस्ट हमारा हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, इसको नीचे उतार लेंगे। दोस्तों, इसको बहुत ही केयरफुल बनाना होता है तो मैंने इसको उतार के नीचे थोड़ी के लिए मैंने इसको ठंडा किया तो थोड़ा सा ना गीला लग रहा था तो मैंने तीन मिनट के करीब बिल्कुल धीमी आंच में इसको और पका लिया है। घड़ी के देखिए आप तीन मिनट तक बिल्कुल धीमी आंच में जितना ही कम आपकी गैस हो रही है उतना ही धीमा करके इसको तीन मिनट तक और पका लीजिए। तो दोस्तों, मैंने तीन मिनट तक मतलब ये मिक्सचर को और पका लिया था। तो ये देखिए काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अभी ये काफ़ी गर्म है। तो चलिए इसको हम उलटते पलटते हुए करछी से इस तरह से थोड़ा सा हम ठंडा करेंगे मतलब हल्का सा नॉर्मल ठंडा करेंगे। तो ये देखिए, अब हम क्या करेंगे इसको सेट करने के लिए मतलब जमाने के लिए हम थाली ले लिए हैं। आप चॉपिंग बोर्ड पे भी जमा सकते हैं, नहीं तो आप सिल्वर मतलब किसी भी चीज़ पे इसको सेट कर दीजिए, मोल्ड में भी सेट कर सकते हैं। तो हमने थाली में ना थोड़ा सा घी लगा दिया था, आधी चम्मच की जितना। उसके बाद मिक्सचर को हम क्या करेंगे, इसी में उलटते पुलटते थोड़ा सा और स्मूथ करेंगे। वैसे भी स्मूथ है लेकिन जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा ना, ये हल्का हल्का सा ना गाढ़ा होता जाएगा मतलब थिक होता जाएगा तो उसी टाइम हमें इसको सेट कर देना है। अभी ये काफ़ी गर्म है तो हाथ में छूने से मतलब काफ़ी गर्म लग रहा है तो इसको मैं करछी की सहायता से ही इसको जो है सेट कर दूंगी। बहुत बढ़िया से फैल जाता है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। और ये देखिए इसको इस तरह से चारों कोनों से बढ़िया से फैला देना है। अब फैलाने के बाद दोस्तों इसको क्या करेंगे हम, दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, क्योंकि इस बर्फ़ी को सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो हमने यहाँ पर दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और ये देखिए बर्फ़ी हमारी बहुत ही बढ़िया से सेट हो चुकी है। तो इस पे लगा देंगे चांदी वर्क और थोड़ा अच्छे से पूरे में मैंने लगा दिया है। अब हम इसके क्या करेंगे, साइड जो है इनकी काट देंगे, मतलब हटा देंगे। आप अगर नहीं, मतलब हमने तो दिखाने के लिए थोड़ा लुक अच्छा लाने के लिए मैंने साइड निकाले, आप नहीं भी काटेंगे तब भी चलेगा। तो मैंने यहाँ पर चारों साइड निकाल दिए हैं काट के। अब इस तरह से हम बर्फ़ी की शेप में इसको कट कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं काटने से ही कितनी बढ़िया बर्फ़ी लग रही है। बहुत ही ज़्यादा खाने में भी बहुत ही बिल्कुल मावे जैसी भी लगेगी और काजू कतली का भी इसमें टेस्ट आएगा, तो डबल टेस्ट आएगा दोस्तों। फटाफट रख लेंगे इसको प्लेट में। और थाली में अगर आपको लगे कि ये थोड़ा बहुत चिपक रही है तो आप इसको पाँच से छः मिनट के लिए फ्रिज से निकाल के इसको ऐसे ही छोड़ दें, उसके बाद काटें। फिर थाली में थोड़ा सा ना बाहर के टेम्परेचर से ये थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगी।
तो बस इसको हमने लगा लिया प्लेट में और देख सकते हैं दोस्तों बर्फ़ी हमारी कितनी ज़्यादा सुंदर बनी है। सुंदर तो है ही, लेकिन ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है दोस्तों, बहुत ही अच्छी रेसिपी है, ज़रूर बनाइए। बिना किसी झंझट के बनती है, मात्र पाँच मिनट में, पाँच से सात मिनट लग जाता है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा दोस्तों। क्वांटिटी के हिसाब से है, आप कितनी चीज़ बना रहे हैं, मतलब अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा भी टाइम लग जाएगा। तो इसी तरह से बनाएं दोस्तों, आप लोग भी इंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय दोस्तों।